इंडियन टीवी नियूज देश का तेजी से बढ़ता नियूज नेटफर्क नमस्कार आप देख रहे हैं इंडियन टीवी नियूज आईए आपको ले चलते हैं आज की बड़ी खबर पर आपको बता दे की जला सिवनी मध्यप्रदेश के अंतरकत आने वाले ब्लॉक लगनादौन की ग्राम पंचायत चरवांग की ग्राम राठी में आज ग्राम वासियों ने नारे लगा कर कहा की रोड नहीं तो बोट नहीं एक तरफ बीजेपी सरकार विकास यात्रा एवं जनाशिवाद यात्रा निकाल कर अपने किये हुए कार्यों को बताने में कोई कसर नहीं छोड़ ही वही दुसरी तरफ जनता जनादन विकास यात्रा एवं जनाशिवाद यात्रा का खुल कर विरोध कर ही है ग्राम राजी के ग्राम वासियों ने कहा कि हमारे ग्राम से शिकारा तक रोड इतनी खराब है कि हमको आने जाने में परिशानी होती है ग्राम वासियों ने ये भी कहा कि आजादी के 75 वर्शों के बाद भी हमारे ग्राम की रोड आखिर क्यों नहीं बरे समझ से बाहर है और क्या कुछ कहा ग्राम बासियों ने सुनते है अगर यह रोड बन जाएगी तो आपको क्या फायता होगा उससे कौन सा फायता होगा बच्चे सब्वाइट अपने जात रहे हैं अपनी पेदल नहीं रहे हैं तो अभी तक बनी नहीं है तो इतर आने जाने के लिए कोई साधन नहीं है क्या तो जे रोड खराब है इसकी कि आपने शिमिनी गए थे तो कहां दिये से शिमिनी में तो उसके बाद ही आपकी सुनवाई नहीं बोलाई है तो रोड सीधी कहां नकलती है सिकारा कितना कुलिमीटर दर से अगर जी रोड बन जाएगी आगामी समय में तो आपको क्या फायदा होगा इसे जैसे कि अभी बरतमार में बीज़ेपी की सरकार है बेगात 15 सालों से और मतलब यह आपकी बास सुन नहीं रही है तो चुराव का समय भी जा रहा है तो आप क्या करेंगे आप सभी महिलाएं धर किस मुद्दे कर लेकर खड़ी हुई है कौन सी रोड तो क्या परसान ही आपको रोड में तो अभी तक आपने कोई मामा जी को सब्कुआ मामा जी को अपड़ी है लेकर आज तक आपके सनुआ नहीं हो रही है आप जिनने हात में जो पोउस्टर पकड़ी हो रोड नहीं तो अगर रोड नहीं बनेगी तो आप बोड नहीं देंगे तो जाया. बेटा क्या नाम है आपका? और पढ़ने कहा जाते हो? और विबचारा की रोट सही है? जाने में दिक्दो होतीजिक रहती तो साइकल भी नहीं लिजह सकती टूजल जाती और पैदल जाती, हैं पत्थर है। अधर रखला है긴 है जिना में फिर्टॉ आपका है अब क्या नाम बेटा मेन का। आ है कि भए कहां है है। तें तो चाहरा है हो लेकिन मामा जी ने आपके लिए साइकल दी है वह है। नागी है कैसी नहीं है इसके कराम पैदल जाना पड़ता है आज आज समस्त ग्राम वासी किसलिए खड़े उधर हम रोड के लिए खड़े हैं कौन सी रोड के लिए राठी से सिकारा के लिए उससे आपको क्या फाइदा होने माना है एक तो बच्चों की पढ़ाई के लिए नजदी की दूस को अधर ने जाकर आपकर सकते हैं और शुबह आड़ बजे जाएंगे और साम को आड़ बजे घर आजाएंगी तो बेरोजगारों को सिट्रियों से जुड़ जाएगा हमारा यहां का यूवक्त तो दो पैसा कमा के तो घर लिया आएगा यहां खेती बारी सतना पूरत हमार से आपको क्या दक्कत है सत्रा किलोमेटर दूर है और यह हमारा सिकारा पांच किलोमेटर है अगर यह रोड बन जाएगी तो इस ते वहार क्या फाइदा होगा आपको हमको एक तो बेरोजगारी बच्चा जो यहां के फिर रहा है फिर मार्केट जॉल पोटच दूसरा मार्केट पासमें और यहां सबजी भी सच्टी मिलती है से का रहा है दूबा में दस रुपया तेज मिलता है समस्तग्राम बासी बहुत सारी लोग कहत्रत हुए है GBP address कौन से मुद्द्र के लेकर हूए है जी हम इसलिए मुद्द्र करे हम लोगोंने क्या है कि हमारे इधर रोड Rolaire में रोड सिका रहा है हम उससे जुड़े हुए है लेकिन हमें अधर जाने के लिए कोई साधन नहीं है हमारी रोड कचला में पढ़ी हुई है हमारे बच्चे पढ़ने जाते है पढ़ने के लिए उनको निगा जा रहा है वो उनको कोई दिग्गत हो रही है Alan हो रहे हो पढ़ना ही पा रहे हैं के इसके लिए आभ करेंगे आब ताओ सब्सक्तावें हमारी ध्याल नहीं दे रही हैं सुरेल पाउं में छाले पढ़ रहा हैं बच्छे निंग रही आज तक लेकिन सरकार तो कह रही है हमने बिकास स्यात्रा के मादम से बहुत सारा काम किये हैं सरकार ने हमारे लिए कुछ नहीं की आज तक नहीं की हमारी सरकार और एक तरफ सरकार जन आसरेवाद आत्रा निकाल कर कह रही है कि हमको आसरेवाद प्रदान करो कुछ नहीं ह कुछ नहीं हुआ हमारे ग्राम में आज भी आकर देखे ना सरकात बोल रहców तो आके देखे नहां को इसलिए नहीं जब नहीं होगे और गिराम कौन सा है ये गिराम राठी आज आज सबस्त ग्राम बासी किसलिए खड़े उधर कौन सी रोड के लिए क्र शानका कि लिए खाइदा होना है एक तो बच्चों की पढ़ाई के लिए नजदी की दूसरी चीज मरीज के लिए जलपर नजदी की बड़े सहरों में ज्वाइन और यहां के पचासों लोग जो बेरोजगार हैं जलपर में जाके काम का काम कर सकते हैं और सुबह आड़ बजे जाएंगे और स दर ले आएगा यहां खेती बाड़ी सतना पूरा तो हमारा हो नहीं था आज सिंचित एरिया है जमीन पर हम नर्वार रह नहीं सकते हमारी जमीन से हमाईरा पेट नहीं पल पाता पास पास में तो धूमा भी है उदर से आप क्या दक्कत है से 17 किलोमेटर दूर है और यह हमा पास में और यहां सबजी भी सश्टी मिलती है सिकारा दूमा में 10 रुपया तेज मिलता है दादा जी आप एदर क्यों खड़े हैं हम रोड के लिए खड़े हैं रोड की मांग कर रही कौन सी रोड की मांग कर रहे हैं लाठी से सिकारा थी तो उससे आपको क्या फाइदा हो हमारे बच्चों को फाइदा हमको फाइदा हमारी बाई भी लोगों फाइदा उस सबको फाइदा क्योंकि बच्चा यहां से 6 किलमेटर पैदा जाते हैं और पैदा लाते तो वो क्या पढ़ेंगे ठक वैसे ही जाते हैं और रेल का साधन है हमें मरीज भी हो जा तो रेल से क करते हैं कि हमेगास भी कर रहे हैं अभी फगगन को रस्तेबी वी आई हुए थे लगातार कर रहा हैं और आप कि हम परिसान है अदिक्राइब का कि रहें को से knowgea का सका कमजوب हो ता सिननिए अगली प现在 मतलब है कि आप सरकार की जो क्या से आत्रा है जाना सिर्वाद आत्रा से खुश नहीं है आप यहां समस्त ग्राम बासी किसलिए खड़े हों हम इसलिए खड़े हैं कि बिखत बर्सों से जब से देश आजाद हुआ है रोट के लड़ाए लड़ रहे हैं राठी से जिकारा टू पाला मतलब रोड़ है आवागवन से इस्तागीत तो यह रोड़ जो है बनने की गुहार लगा रहे हैं सरकार से पिरसासन से सबसे अपील कर रहे हैं कईयों बार कर चुके हैं और मैं यह आपके चैनल के माध्धम चे बहुत बड़ी बात बोल रहा हूं देश आजाद कितन मुके सेन है मेरा नाम ग्राम पंचायत चरकाउं रईयत ग्राम राठी आपका जो बोट लगा है फ्लेक्ष लगा है रोड नहीं तो बोट नहीं चुना बहिसकार एक कौन से मत देख लेकर आपने बोट लगा है आपकी चैनल के माध्यम से बोलना चाहता हूं यह बिगत कई हमारी रोड नहीं बनाएंगे तो हम इसका आगामी जो चुना होगा उसका हम बहिसकार करेंगे लेकिन ना तो भगण सिंग कुलस्ते जी को सुनाई दिया है और ना कोई अधिकारी को सुनाई दिया है लेकिन भारत सरकार अभी कुछ दिन पहले बिकास यात्रा जान आगर यह रोड नहीं बनी तो हमने तो ठान लिया है और माने नहीं हम कलेक्टर जो महोदर जी है उनको भी एक आवेदन दे चुके हैं और उनको आउगत करा दिया है कि अगर हमारी रोड नहीं है तो बोड नहीं है और हम इसका वहिस्कार करते है इसी तरह देश दुनिया की हर खबर को जानने के लिए देखते रहे इंडियन टीवी न्यूज हमारे चानल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे इस लीजियो को शेयर जरूर कीजिए धन्यवा फिर मिलते हैं अगली खबर के दाद